Atique Ahmed के खिलाफ अखिलेश ने क्यों खोला था मोर्चा? शिवपाल और अखिलेश में तकरार की बड़ी वजह था अतीक अहमद। देखिए पूरी खबर और जानिए अखिलेश और शिवपाल के बीच की दरार कैसे बना था आतंक का आका अतीक। अभी पिछले कुछ समय में योगी ने सदन में दहाड़ते हुए akhilesh yadav से कहा था कि माफिया को मिट्टी में मिला देंगे और akhilesh yadav ने भी इस क्रिया की प्रतिक्रिया दी थी। अब अतीक अहमद की हत्या हो गई है और उसके बेटे का एनकाउंटर हुआ है और ऐसे में ये प्रश्न जहन में आना लाजमी है कि akhilesh yadav ateeq ahmed के समर्थक थे या विरोधी। तो उसके लिए हमको थोड़ा बैकग्राउंड में चलना पड़ेगा। जी आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं, वहीं चलना होगा हमको जहां से अखिलेश के खानदान में लड़ाई शुरू हुई थी। इस पूरी लड़ाई का मुख्य आधार सिर्फ इतना था कि akhilesh yadav अपने किसी खास कैंडिडेट को सपा का टिकट देना चाहते थे। तो शिवपाल और मुलायम सिंह यादव akhilesh yadav के इस निर्णय से असहमत थे। अब ऐसे में प्रश्न उठता है कि akhilesh yadav कौन से कैंडिडेट को टिकट देना चाहते थे और शिवपाल और मुलायम कौन सी पंडित को टिकट देना चाहते थे। जैसा कुछ समय तक अतीक अहमद का रसूख कायम था, मुस्लिम समुदाय के अधिकतर लोग अतीक अहमद का समर्थन करते थे और ये राजनीति के उद्देश्य शिवपाल को बिल्कुल सही नहीं लग रहे थे। यानी अतीक को शिवपाल तो टिकट देना चाहते थे, लेकिन इसको लेकर akhilesh yadav नाराज थे। akhilesh yadav का साफ कहना था कि वो किसी भी हाल में किसी ऐसे व्यक्ति को टिकट नहीं दे सकते जिसका आतंक जनता में कायम हो। यानी akhilesh yadav अपने चाचा, अपने पिता से बिल्कुल अलग विचार रखते थे। akhilesh yadav ने हमेशा उस कैंडिडेट का विरोध किया जो जनता में आतंक के दम पर सत्ता में आया हो और इसलिए अखिलेश खानदान में नोकझोंक बनी रहती थी। जैसा कि अखिलेश के मुख्यमंत्री रहते हुए 2016 में पहली बार शिवपाल और अखिलेश के बीच मतभेद सार्वजनिक हुए थे और तब से दोनों के रिश्ते कभी गर्म तो कभी नरम रहे। वहीं सपा के संस्थापक मुलायम सिंह यादव के निधन के बाद मैनपुरी संसदीय क्षेत्र में हो रहे उपचुनाव ने चाचा भतीजे का मनमुटाव दूर करने का मौका फिर से उपलब्ध कराया। मैनपुरी में सपा ने अखिलेश की पत्नी डिंपल यादव को उम्मीदवार बनाया, जबकि भारतीय जनता पार्टी उनके खिलाफ कभी शिवपाल के करीबी रहे रघुराज शाक्य को मैदान में उतारा। ये वो दौर था जब akhilesh yadav और शिवपाल यादव के रिश्तों में मजबूती आ रही थी, लेकिन शर्त वही थी कि किसी भी गुंडे माफिया को सपा पार्टी का टिकट नहीं दिया जाएगा। इसी क्रम में अक्टूबर 2016 के आसपास सपा की सरकार का नेतृत्व कर रहे तत्कालीन मुख्यमंत्री akhilesh yadav ने शिवपाल सिंह यादव, अंबिका चौधरी, नारद राय, शादाब फातिमा, ओम प्रकाश सिंह और गायत्री प्रजापति को अपने मंत्रिमंडल से बाहर कर दिया था। उस समय मुलायम सिंह यादव ने दोनों के बीच सुलह कराई थी और 2017 के चुनाव में शिवपाल ने सपा के ही चुनाव चिन्ह पर जसवंत नगर से चुनाव जीता था। लेकिन ये समझौता ज्यादा दिन नहीं चला और शिवपाल ने 2018 में प्रगतिशील samajwadi पार्टी लोहिया का गठन कर लिया। लेकिन अब फिलहाल शिवपाल और अखिलेश दोनों एक हैं। इन्हीं सब के बीच अतीक की हत्या हो गई। आरोप भले ही सपा पार्टी पर लगे, लेकिन अखिलेश हमेशा से ही अतीक का विरोध करते रहे हैं। यानी अतीक अहमद के मसले पर शिवपाल यादव को तो घेरा जा सकता है, लेकिन akhilesh yadav को नहीं। Bureau report, PDN news.